हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें तो दोस्तों यस, इस चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट लेक्चर अपलोड होने वाला है, तो उसको गलती से भी मिस मत करना, रिमाइंडर जरूर सेट करके रख लेना। तो चले दोस्तों फिलहाल तो अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों इस वीडियो में बात होने वाली केवल एक ही शेयर के बारे में, और ये शेयर आज के दिन ज़्यादा फोकस में चर्चा में इसीलिए रहा बिकॉज एक बहुत बड़ी रिपोर्ट उस एक पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड पब्लिश होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। एक बहुत बड़े आप कह सकते हैं ब्रोकरेज फर्म, रेटिंग एजेंसीज जो हम लोग को कंपनियां देखने को मिल जाती है उससे रिलेटेड। तो सारी चीज़ों को हम लोग डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। अगर वो ऐसा बोल रहे तो वो क्यों बोल रहे हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, ठीक है, ए टू जेड सारी चीज़ों को कवर करना है। तो जैसे मैंने कहा कि मल्टीपल रिपोर्ट्स को हम लोग यहाँ पे कवर करते रहते हैं, ठीक है। एंड अगर देखा गया तो एक किसकी रिपोर्ट है, तो एक ब्रोकर की रिपोर्ट हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रही है। सो एक शेयर से रिलेटेड वो बात करें, अभी ब्रोकर आइदर अच्छी बात करेगा या फिर बुरी बात करेगा, मतलब आइदर शेयर ऊपर भागेगा या फिर नीचे गिरेगा, इसी से रिलेटेड हम लोग को चीज़ें देखने को यहाँ पे मिलती रहती है। सबसे पहले तो अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे कोई रिकमेंडेशन मेरे साइड से तो यहाँ पे है नहीं, ये मैंने काफ़ी बार आप लोगों को समझा है। जो बिगनर होते हैं भाई वो उनको लगता है भाई वीडियो वीडियो बन रही है, जाके शेयर खरीदो या फिर बेचो, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। मैंने इसके पहले भी कहा है जो भी चीज़ करनी है आपको प्रॉपरली स्टडी करनी है, समझनी है। जब तक आप इन चीज़ों के ऊपर मेहनत नहीं करोगे मार्केट कभी ना कभी तो आपको पता ही है, आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो नरसों, एक साल के बाद दो साल, कभी तो नीचे आएगा। तब जो ये बिना स्टडी करने वाले जो प्लेयर्स होते हैं वो बाजार से चले जाते हैं, ठीक है, वो बर्दाश्त ही नहीं कर पाएंगे भाई पैनिक बिनिक को, गिरावट को, ठीक है। एंड जो प्रॉपरली चीज़ों को स्टडी करते हैं, स्टडी करना मतलब क्या है, एक लाइन में अगर मुझे आंसर लिखना है तो जिनको बिजनेस पता है, जिनको बिजनेस की समझ है भाई वो टिक गए बाजार में, ठीक है, क्योंकि उनको समझ में आता है ठीक है शेयर भाई नीचे है, कितना भी नीचे है, बट क्या बिजनेस के ऊपर इंपैक्ट आया है क्या, या फिर जस्ट पैनिक सेलिंग है, दैट्स इट. उन्हीं को मार्केट समझ में आता है। जैसे कि बेस्ट एग्जांपल कोविड का ही पकड़ लो, कोविड के वक्त भी 40, 50, 60, 70, 80% तक स्टॉक नीचे आए थे, बट क्या उनके बिजनेस के ऊपर उस लेवल का इंपैक्ट था? उतना नहीं था। तो पैनिक सेलिंग हम लोग को ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रही थी। तो जिनको ये फॉर्मूला समझ में आया वो टिक गए, जिन्होंने सिर्फ तेज़ी मंदी ऐसे टाइम पास रिकमेंडेशन के लिए वो किसी भी स्टॉक में चले जाते भाई उन्होंने तो लॉस में अपने शेयर्स यहाँ पे बेच दिए। तो ये बिल्कुल भी नहीं करना है, अगर आपको बाजार में टिकना है तो एंट्री तो हर कोई यहाँ पे कर ही लेता है। सो, इस वीडियो की भी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो बिजनेस को पकड़ कर ही हम लोग सारी चीज़ों को कवर करेंगे। एंड ये जो रिपोर्ट है ये ज़्यादा पॉपुलर क्यों बनी, बिकॉज कंपनी ने जो टारगेट दिए हैं इस चीज़ के चलते। सो टारगेट क्या ऊपरी साइड का दिया है कि निचले साइड का? तो दोस्तों जो टारगेट दिया है वो है निचले साइड का, और ऐसा छोटा मोटा टारगेट नहीं, उन्होंने तो लिटरली कहा है कि स्टॉक 50% तक CRASH करेगा करके। यस, आधा हो जाएगा स्टॉक। ये मैं नहीं कह रहा हूँ भाई, वो ब्रोकर का ये मानना है, उनका कहना है। अब वे ऐसा क्यों कह रहे हैं उसको भी जानने की कोशिश यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले तो अगर हम लोग बात करें तो वो ऐसा इसलिए कह रहे हैं बिकॉज कंपनी का रेवेन्यू, कंपनी का प्रॉफिट, कंपनी के अर्निंग्स, ठीक है, कंपनी के अगर प्रॉफिट मार्जिन्स की अगर हम लोग बात करें, ये सब हम लोग को क्या होते हुए देखने को मिलने वाला है, नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। अभी नीचे आते हुए क्यों देखने को मिलेगा, एक थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ, सिंपल, कि यहाँ पे उनका बिजनेस प्रॉपरली नहीं चलेगा। अच्छा क्यों नहीं चलेगा? कोई फ्रॉड, धोखेबाजी, धांधलीबाजी, ये सवाल तो आना चाहिए ना भाई। आप ऐसा बोल रहे हो कि रेवेन्यू नहीं कमा पाएंगे, इनकम नहीं हो पाएगा, प्रॉफिट नहीं हो पाएगा, मार्जिन गिर जाएंगे, अर्निंग गिर जाएगी तो शेयर नीचे आएगा। तो इसके पीछे का रीज़न उन्होंने बताया कॉम्पिटिशन। जिस सेगमेंट में, जिस बिजनेस में ये कंपनी काम करती है वो बिजनेस एकदम गोल्डन बिजनेस है। बट प्रॉब्लम ये हो चुका है कि इस गोल्डन बिजनेस में हर कोई अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने की कोशिश कर रहा है और भयंकर कंपटीशन बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। और अभी कंपटीशन में भी अगर देखा गया तो एक बहुत बड़े हाथी की एंट्री हम लोग को होते हुए देखने को मिली, जो कि लिटरली बाकी के कॉम्पिटिटर को डिस्ट्रॉय करते आ चुका है। उसका इतिहास ही वैसा है। और इसी चीज़ के चलते यहाँ पे हम कह सकते हैं कि उन्होंने कहा कि ये स्टॉक 50% तक नीचे आएगा। स्टॉक का नाम है दोस्तों zomato. यस, ये मैं नहीं कह रहा हूँ भाई, ये यहाँ पे हम लोग को Macquarie की रिपोर्ट देखने को मिल रही है। अभी एक एक पॉइंट को हम अच्छे से हाईलाइट करके मैं आपको बताऊंगा। Macquarie का ये कहना है कि zomato का स्टॉक नियरली 50% नीचे आएगा। क्यों? बिकॉज ऑफ हैवी कंपटीशन, ठीक है। एंड उसमें भी उन्होंने खास करके जियो मार्ट का जिक्र यहाँ पे किया है। अगर मैं रिपोर्ट अगर आप लोगों को दिखा दूँ, ठीक है, एक एक पॉइंट को अभी हम लोगों ने यहाँ पे स्टडी करना है। अभी हुआ क्या था तो zomato के ऊपर जो भी रिपोर्ट्स निकलती थी आपको पता ही है, blinkit, ये zomato का एक्चुअली सबसे बड़ा हम लोगों को, अम, कह सकते हैं हार्ट है, ठीक है, क्योंकि zomato के बिजनेस में काफ़ी लोगों को इंटरेस्ट, मुझे भी इतना zomato का बिजनेस में इतना रुचि नहीं है, मुझे इंटरेस्ट अगर किधर है, किधर था, किधर रहेगा तो है उनका blinkit, क्योंकि वो ई कॉमर्स वाली जो कंपनी है उनको टक्कर देने के लिए अभी क्विक कॉमर्स वाले आ चुके हैं। 5 मिनट में सामान, 10 मिनट में सामान, 15 मिनट में सामान, ठीक है। और लोगों में पेशेंस तो यहाँ पे होता है ही नहीं। अगर मैं आपको बोल दूँ ये चीज़ आपको एक दिन के बाद मिलेगी तो लोगों को अभी के ऐसा लगता है कि बाप रे बाप, कि मतलब अगले जन्म में ही मिलेगा करके। तो इसीलिए क्या करते हैं वो, जो फटाफट आपको डिलीवरी देगा, ठीक है, उसी के वो ऐप्स अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करके रख देते हैं। इसीलिए तो ज़ेप्टो हम लोगों ने देखा कि यूनिकॉर्न कंपनी बन गई, ठीक है, blinkit भी उसी चीज़ में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड धीमे धीमे पहले तो ग्रॉसरी बेचा करते थे, अभी तो धीमे धीमे क्या कर रहे हैं, बाकी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, देन कपड़ों की बात करें, एक्सेसरीज की बात करें, वो भी चीज़ें हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो इसी blinkit के ऊपर यहाँ पे बहुत सारे हम लोग को रिपोर्ट बनते हुए देखने को मिले थे कि भविष्य में zomato से भी ज़्यादा ग्रोथ दिखाएगा और अच्छी अर्निंग करके दिखाएगा। बट इसी blinkit को अभी एक बहुत बड़ा कंपटीशन यहाँ पे फेस करना पड़ने वाला है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो Macquarie है उन्होंने इसको अंडर परफॉर्मेंस का है, Zomato अंडर परफॉर्मेंस करेगा और टारगेट तो सौ रुपये के भी नीचे नाइन्टी सिक्स रुपये तक आएगा, ऐसा उनका मानना है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो Macquarie से रिलेटेड ही अलग अलग पॉइंट्स उन्होंने सामने यहाँ पे रखे हुए हैं। जैसे कि सबसे मेजर चीज़ जो Macquarie ने यहाँ पे हाईलाइट करके कही है कि कॉम्पिटिशन का प्रेशर ज़बरदस्त है एंड उसमें भी उन्होंने बताया कि जियो मार्ट की जो एंट्री है कि 30 मिनट में कि वो ग्रॉसरी यहाँ पे डिलीवर अभी करेंगे मल्टीपल सिटीज़ में, ठीक है, एंड उसी बिजनेस को वो और फर्दर एक्सपांड भी करेंगे। इस चीज़ के चलते अभी कंपटीशन यहाँ पे और भी ज़्यादा स्टिफ होने वाला है। अभी इसी से रिलेटेड मैंने दो से तीन दिन पहले ही वीडियो बनाया था, आपको याद भी होगा कि जियो मार्ट आने के चलते अभी देख लेना क्या क्या होने वाला है करके। अगर मैं आपको वीडियो दिखा दूँ तो ये देखिए मैंने चैनल ओपन कर लिया, ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं, थोड़ा सा ही नीचे जाएंगे, ये देखिए मिल भी गया, एक ही दिन हुआ है, बट अनफॉर्चुनेटली ज़्यादा लोगों ने देखा नहीं इस वीडियो को, ठीक है। मैंने इसके पहले भी आपको बोल चुका, आप बिजनेस को समझो। ये देखिए मुकेश अंबानी का बड़ा प्लान, टाटा, टाटा बोले तो टाटा का ट्रेंट, डीमार्ट एंड Zomato का blinkit, सबका गेम ओवर होगा क्या? क्यों ऐसा मैं पूछ रहा, मतलब आपको बताने की कोशिश कर रहा था। यस, because Jio mart तीस मिनट में, आधे घंटे में आपको सब सामान यहाँ पे देगा और इनके कोई वेयर हाउसेस नहीं है, इनके किरानास ट्वेंटी लाख किरानास के साथ इनका टाई अप है, ठीक है। तो जो भी आप यहाँ पे चीज़ों को मंगाओगे फटाफट आप लोगों को डिलीवर होते हुए देखने को मिलेगा। और ये शुरुआत है, थर्टी मिनट्स की बात कर रहे हैं, धीमे धीमे करके ये भी क्या करेंगे, थर्टी का ट्वेंटी, ट्वेंटी का टेन करने की भी कोशिश यहाँ पे ज़रूर करेंगे। एंड ये जो बाकी के प्लेयर्स, अभी blinkit की बात करें, जेप्टो की बात करें, इनका सबसे बड़ा स्ट्रेंथ क्या है? सामान ही तो पहुंचा रहे, बट हाँ स्ट्रेंथ क्या है, यस जल्दी पहुंचा देते हैं, ठीक है। जो जितना जल्दी पहुंचाएगा वो उतना लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, उन चीज़ों को डाउनलोड करके अपने मोबाइल फ़ोन में रख रहे हैं और उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। मतलब इन शॉर्ट वही कंपनी हम लोग को बड़ी बनती हुई देखने को मिल रही है। सो ओवरऑल कंक्लूजन क्या है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि मुकेश अंबानी का जो प्लान, मतलब जियो मार्ट की जो हम लोग को एंट्री देखने को यहाँ पे मिली, ये इस पूरे बाजार को डिस्टर्ब यहाँ पे करवा सकता है। अभी बाकी के प्लेयर्स तो शेयर बाजार में लिस्टेड तो है नहीं, ठीक है। क्विक कॉमर्स की बात करें तो सिर्फ blinkit है जो, वो भी Zomato के थ्रू, तो इसलिए Zomato से रिलेटेड ये पॉइंट्स हम लोग को वो मेंशन करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। देन अगर हम लोग बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं उन्होंने ये भी कहा है कि रिलायंस इंडस्ट्री का जो जियो मार्ट है वो इनिशियल स्टेज पे थर्टी मिनट्स का प्लान यहाँ पे कर रहा है बीस से तीस सिटीज़ में, बट आने वाले समय में, ये तो फर्स्ट फेज है, आने वाले समय में ये चीज़ें हम लोग को और भी बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। एंड इसी पॉइंट को लेकर उन्होंने कहा है कि blinkit का आगे यहाँ पे बढ़ना और उनके जो मार्जिन यहाँ पे रहेंगे वो हम लोग को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्या होते हुए देखने को मिलेंगे, आ, मतलब बढ़ते हुए देखने के चांसेस काफ़ी कम यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा डाउन साइड के चांसेस है, ये मेन रीज़न यहाँ पे फिलहाल तो उन्होंने सामने यहाँ पे रखा हुआ है। सो Zomato से रिलेटेड आप चाहो तो इन चीज़ों को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। अभी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पे, जो Macquarie ने जो बातें अपने रिपोर्ट में कही है, ठीक है, किसी की भी रिपोर्ट को ब्लाइंडली कॉपी करने की जरूरत नहीं, इवन दो वो टारगेट डबल की बात करे या फिर आधे की बात करे, हाँ बट एक पॉइंट तो पक्का है कि जो रीज़न उन्होंने बोला है वो रीज़न वैलिड है भाई, कि इतना बड़ा प्लेयर आ रहा है, कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है, ठीक है, और भी अलग अलग प्लेयर्स आएंगे, ठीक है, ये तो सारी चीज़ें यहाँ पे चलती रहेगी, ठीक है, तो रीज़न एकदम पक्का है। हाँ अभी टारगेट जो उन्होंने बताया फिफ्टी परसेंट सीधा डाउन, ये सही है कि गलत, ये तो आने वाले वक्त में ही यहाँ पे पता चल जाएगा। कैसे पता चलेगा? ऑब्वियसली कंपनी के नंबर्स में पता चल जाता है कि कितनी कमाई हो रही है, क्या मार्जिन ड्रॉप हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, ठीक है, तो तब पता चल जाता है। इसीलिए तो क्वार्टरली नंबर्स लाए जाते हैं आपका परफॉर्मेंस जज करने के लिए, आप सही ट्रैक पे हो या नहीं। अगर blinkit के परफॉर्मेंस लगातार डिटोरिएट हो रहा है तो समझ लेने का कि इनको मुश्किलें हो रही है करके, ठीक है, तो उस हिसाब से इन चीज़ों को यहाँ पे देखा जाता है। सो डेफिनेटली अगर आपके पास zomato है या अगर आप प्लान कर रहे हो zomato खरीदने का, तो इस एक पॉइंट को भी आप लोगों ने जरूर नोट करके यहाँ पे रखना चाहिए, because Zomato मतलब सिर्फ फूड डिलीवरी वाली कंपनी नहीं, इसमें blinkit का बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट zomato ने यह भी कहा था कि क्वार्टर वन में क्या करने वाली, यस फर्स्ट टाइम blinkit आपको ब्रेक इवन पॉइंट दिखाते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है करके। सो ये देखने वाली बात है कि क्वार्टर वन में ब्रेक इवन पॉइंट होता है कि नहीं। अभी तो हो जाएगा, ये सारी चीज़ें चल रही है, बट धीमे धीमे करके अभी जियो मार्ट हम लोगों को थर्टी मिनट्स ग्रोसरी वाला जो सर्विसेज है वो स्टार्ट करते हुए देखने को मिलेगा। एंड जियो मार्ट की बात करें, काफ़ी सारे उनके बड़े बड़े टाइप्स देखने को आप मिल चुके हैं। फेसबुक के साथ है, मतलब मेटा की बात कर ले, व्हाट्सअप की बात कर ले, तो एक अच्छा खासा इकोसिस्टम इन्होंने ऑलरेडी बिल्ड करके यहाँ पे रखा हुआ है। सो जो कंपटीशन है वो डेफिनेटली आने वाले समय में काफ़ी ज़्यादा हम लोग को कठिन होते हुए देखने को मिलने वाला है। वैसे आपकी क्या राय है, क्या आपको लगता है कि zomato का शेयर 50% तक क्या गिरेगा या नहीं? आप चाहो तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में यहाँ पे रख सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।